नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सूर्य का ये जो राशि परिवर्तन हो रहा है गोचर 15 मई 2022 को सूर्य देवता जो है वो वृषभ राशि में गोचर करेंगे। पहले मेष राशि में थे, उच्च के थे, अब वो जो है वो आपके वृषभ राशि में आ गए हैं, यानी शुक्र की राशि है। सूर्य जो है वो शुक्र का शत्रु नहीं है, ये इनका एक सम का रिश्ता है। सूर्य जो है उनकी शत्रुता शनि के साथ है, राहु के साथ है और केतु के साथ है। शनि इनके पुत्र हैं जिनके साथ इनकी बनती नहीं है, क्योंकि दोनों के कारक तत्व अलग अलग तरह के होते हैं, यानी कि एक पूर्व है और एक पश्चिम है। राहु और केतु जो है वो इनको ग्रहण लगाते हैं, इसलिए उनके साथ इनकी जो है वो मित्रता नहीं रहती है। बुध के साथ बुध आदित्य योग बनाते हैं ये। तो सूर्य एक योग कारक ग्रह होता है हमारी जन्म कुंडली का। वैसे तो इनका गोचर बहुत ही छोटा होता है क्योंकि 30 दिन का गोचर है। अब इस 30 दिन में कोई बहुत बड़े कार्य तो नहीं हो सकते, लेकिन कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य जो है वो हो सकते हैं। देखिए इस वीडियो में हम जो है वो ए, सभी राशियों के बारे में चर्चा करेंगे। साथ में एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात यह है कि देखिए कई सारे वीडियोज़ आप यूट्यूब पे देखते हो कि वो कहते हैं कि भाई सूर्य राशि परिवर्तन कर रहा है, वृषभ राशि में इन पांच राशियों का भाग्य उदय हो जाएगा, इन छह राशियों का जो है वो आ, कल्याण हो जाएगा, उनके ऊपर धन वर्षा हो जाएगी। देखिए ये सब झूठ पाखंड हमसे तो होता नहीं है, इसलिए हम इन सब की बातें नहीं करेंगे। सिंपल और जो तर्क संगत बात है उसी के ऊपर चर्चा करेंगे। तो आप ये वीडियो संपूर्ण देखिए और ज्योतिष में आ, हमारे इस यूट्यूब चैनल पे आपको फलादेश ज्योतिष के ऊपर आपको जो kp astrology के ऊपर बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, यानी 500 से भी अधिक हमने वीडियो बनाए हैं, उनका लाभ आप जरूर लें। तो सबसे महत्वपूर्ण कि सूर्य जो है वो अपने गोचर में कौन कौन से कार्य कर सकता है, सबसे महत्वपूर्ण इस चीज़ को समझना है। अगर आप इस चीज़ को समझते हो तभी आपको लाभ रहेगा। और इसकी जो चाल होगी वो कैसे परिणाम देगी। देखिए सूर्य यहाँ पे जो है वो तीन नक्षत्रों में चलेगा। सबसे पहले अपने ही कृत्तिका नक्षत्र में चलेगा, यानी कि यहाँ पे सूर्य का 10 डिग्री का कृत्तिका नक्षत्र चलता है। तो अब यहाँ पे क्या होगा कि सूर्य यहीं पे ही बैठा है और कृत्तिका इसका ही नक्षत्र है, तो इसका मतलब सूर्य के परिणाम बहुत अच्छे आएंगे, खास करके धन की स्थिति में और आपके जो परिवार की आर्थिक स्थिति मजबूत होने के लिए, यानी कि सूर्य उन लोगों को अधिक लाभ देगा। दूसरा कि यहाँ पे सूर्य के जो है वो नक्षत्र चलेगा चंद्रमा का रोहिणी, और रोहिणी नक्षत्र जो है वो चंद्रमा, इसमें भयंकर उठा पटक होगी, क्योंकि चंद्रमा जो है जो इसका नक्षत्र स्वामी है वो हर ढाई दिन के बाद राशि परिवर्तन करता है। तो कभी वो किसी भाव में जाएगा, कभी कौन सी राशि में जाएगा, तो उससे क्या होगा कि तेरह दिन के लिए बड़ा ही आ, मतलब साढ़े तेरह दिन जो है वो उठा पटक रहेगी सूर्य के गोचर से। उसके बाद आ जाएगा मंगल के नक्षत्र में, जो मंगल उतने दिन जो है वो गुरु की मीन राशि में चला जाएगा, तो वो आपके बहुत अच्छे निकलेंगे। तो इसका मतलब है जो उठा पटक वाले दिन है वो चंद्रमा का रोहिणी नक्षत्र रहेगा, यानी कि आपके 10 दिन के बाद, यानी कि जो आपका 15 तारीख है तो 25 तारीख तक इसमें जो है काफी अच्छा लाभ रहेगा, यानी कि स्थिरता चलेगी। उसके बाद यानी कि 26 तारीख से आपका उठा पटक शुरू होगी, जो तेरह साढ़े तेरह दिन चलेगा, यानी चंद्रमा के नक्षत्र में रोहिणी के आने से। अब सूर्य क्या क्या परिणाम दे सकता है हमारे जीवन के ऊपर। देखिए सबसे पहले सबसे महत्वपूर्ण परिणाम है शारीरिक सुखों में कमी जो है वो दूर कर देना, यानी कि आपके शरीर में ताकत लाना, सेक्सुअल प्लेजर को अच्छा करना, क्योंकि ये एनर्जी का कारक है, मंगल की तरह ये भी एनर्जी का कारक है। तो इसमें क्या होता है कि काफ़ी अच्छी लाभ होते हैं, क्योंकि ये कालपुरुष की जन्म कुंडली में पाँचवें घर में उसकी सिंह राशि आती है जो संतान उत्पत्ति को दिखाती है। तो संतान उत्पत्ति होगी कैसे? शारीरिक सुखों से ही होगी, तो इसीलिए आपको ये लाभ मिलता है। दूसरा कि ये सरकारी नौकरी का कारक है, तो अगर आपको सरकार से संबंधित कोई नौकरी इस समय मिलने वाली है तो उसमें आपको लाभ कर सकता है आपकी दशा अंतर्दशा के द्वारा। दूसरा कि आपको सरकार से कोई उलझा हुआ काम है, सरकार से कोई कार्य लेना है, जैसे मान लीजिए आपको लोन ही लेना है गवर्नमेंट बैंक से, तो वो आपका काम करा सकता है। ये एक सबसे महत्वपूर्ण है। अगर आप संतान की इच्छा रखते हो और इस एक महीने का टारगेट लेके आप संतान के लिए कोशिश करते हो तो भी आपको लाभ है। दूसरा कि इस समय में आपको जो है सबसे अधिक लाभ हो सकता है आपके नौकरी में प्रमोशन कराने। अगर आपका प्रमोशन का सही समय है, आपकी जन आपकी जो कंपनीज के जो रूल हैं उनके हिसाब से अभी जो समय आता है उस समय अगर ये सूर्य का गोचर हो रहा है तो आपको यहाँ पे आपके प्रमोशन के भी लाभ मिलेंगे, आर्थिक स्थिति के भी लाभ मिलते हैं, परिवार वृद्धि के भी लाभ मिलते हैं, क्योंकि संतान पक्ष को मजबूत करेगा तो परिवार वृद्धि के भी लाभ आपको मिलेंगे। तो इस तरह के लाभ मिलते हैं। सबसे बढ़िया आपको हेल्थ में रिकवरी जरूर देता है। दूसरा कि ये आपको जो है वो शारीरिक तौर पे तो मजबूत करता ही है, साथ में नौकरी के तौर पे भी मजबूत करेगा, क्योंकि ये जो सेकंड हाउस में कालपुरुष की जन्म कुंडली में आया है तो इसकी एक दृष्टि यानी कि वृषभ राशि में आता है तो धन भाव की राशि में आता है, तो एक दृष्टि जो है वो यहाँ पे आती है आठवें घर में। तो आपको जो है वो अचानक जो छोटे मोटे खर्चे हैं, जो नुकसान देने वाले खर्चे हैं, उनको दूर करता है, शरीर में रिकवरी लाता है, जिससे कि आप कंटिन्यू अपना नौकरी और काम धंधा करते हो, जिससे कि आपको अत्यधिक लाभ रहता है। तो ये तो होते हैं एक जनरल प्रेडिक्शन जो हर समय से हर तरह से हो सकती है। अब विशेष राशियों के लिए हम बात करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो आपका मेष राशि की बात करते हैं, तो मेष राशि के लिए ये आपका सेकंड हाउस में आएगा, यानी कि धन भाव में, तो आर्थिक तौर पर लाभ है, पारिवारिक तौर पर लाभ रहेगा, हर तरह से उनको लाभ होने का योग बनता है, परिवार में वृद्धि होने के लिए, संतान के लिए, तो इस तरह से उनके लिए ये लाभ रहेगा। अब अगर हम बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए, तो उनके हम यहाँ पे देखेंगे तो आपका लग्न में आएगा, यानी कि हम यहाँ कह सकते हैं कि लग्न में आया हुआ जो है सूर्य इन जातक को हेल्थ में सबसे अधिक लाभ देगा, दाम्पत्य सुखों में भी लाभ देगा, क्योंकि यहाँ पे शुक्र की राशि में है और शुक्र जो है वो गोचर में उच्च का चल रहा है। यहाँ पे राशि स्वामी देखना है नक्षत्र, क्योंकि सूर्य यहीं पे ही नक्षत्र में बैठा है, तो इसका मतलब है वैसे तो सूर्य विवाह के लिए अच्छा नहीं होता है, लेकिन सूर्य जो है वो शुक्र की राशि में है और कोई अशुभ ग्रह नहीं है, वृषभ राशि के लिए चौथे घर का मालिक है, तो इसका मतलब हमें लाभ देने का योग बनाएगा। इसके बाद हम बात करते हैं अगर मिथुन लग्न वालों के लिए, यानी कि मिथुन जो राशि है, मिथुन राशि वालों के लिए सूर्य जो है वो बारहवें घर में गोचर करेगा। सरकारी नौकरी, नौकरी में परिवर्तन, आपकी नौकरी जो है वो स्थान परिवर्तन भी होने का योग बनता है। विदेश से कोई कारोबार है उसमें भी लाभ मिलेगा। थोड़े से खर्चे जरूर बढ़ाएगा, लेकिन ये अच्छे खर्चे बढ़ाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो है वो तीसरे घर का कारक है। इसका मतलब क्या, छोटे मोटे जो खर्चे तो होंगे, लेकिन वो क्या होंगे, आपको धन लाभ देने के लिए होंगे, यानी कि आपकी कोई दलाली, ट्रेडिंग या इन्वेस्टमेंट करने के लिए आपको लाभ देने वाले खर्चे आएंगे। तो मिथुन लग्न वालों के लिए यानी मिथुन राशि वालों के लिए लाभ के योग बनेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं कर्क राशि के जातकों के लिए। कर्क राशि के लिए लाभ घर में आया है, हर तरह से बढ़िया है। यहाँ पे शुक्र भी बढ़िया है, शुक्र यहाँ पे भी बढ़िया है, और सूर्य जो है वो इन जन्म कुंडली के लिए मार्केश है। तो हेल्थ की दृष्टि से तो थोड़ा अशुभ परिणाम जरूर देता है, लेकिन फिर भी आपको लाभ देगा हर तरह से, आपके बिगड़े हुए काम बनाएगा। सरकार से संबंधित तो आपको लाभ नहीं मिलेगा, लेकिन शारीरिक तौर पे जो है वो लाभ मिल जाएगा। दूसरा कि आपको जो है वो धन कमाने में, नौकरी में, इन सब में लाभ मिलेगा। यहाँ पे क्या है, मार्केश जरूर है, लेकिन इसका राशि स्वामी नवम घर में गुरु के साथ बैठा है, यानी कि ये आपका भाग्य भाव है, तो हेल्थ में भी आपको लाभ दे देगा। इसके बाद हम बात करते हैं आपके सिंह लगन के जो जातक हैं। अब देखिए सिंह लगन वालों के लिए जो है वो लग्नेश है, दसवें घर में आया है, तो नौकरी के लिए सबसे ज़्यादा लाभ है। विवाह के लिए लाभ नहीं है और आपके जो है वो संतान के लिए भी लाभ नहीं है, लेकिन यहाँ पे नौकरी, प्रमोशन, काम धंधे के क्षेत्र में बहुत अच्छा लाभ मिलेगा और आपकी जो प्रतिष्ठा है, आपका पद बढ़ना है, ये सब चीज़ों में यहाँ पे लाभ रहेगा सिंह राशि वालों के लिए। इसके बाद हम बात करते हैं आपके कन्या राशि के जातकों के लिए। देखिए कन्या राशि के लिए जो है वो नौवें घर में भाग्य भाव में आया, बारहवें घर का स्वामी भाग्य भाव में आता है तो यात्रा करवाता है, धार्मिक यात्रा करा सकता है आपके परिवार के साथ। आपको जो है वो यहाँ पे हम ये कह सकते हैं कि विदेश की यात्रा, काम धंधे के लिए इंपोर्ट एक्सपोर्ट का कारोबार, उसमें लाभ देता है। साथ में आपको उच्च शिक्षा में भी लाभ देता है, अगर आपकी पढ़ाई में जो है कर रहे हो तो वहाँ पे भी लाभ है। नौकरी में तबादला है, नौकरी में प्रमोशन है, ये सब चीज़ें यहाँ पे लाभ देने वाले योग बनाता है। हाँ, आपके ऊपर खर्चे जरूर कराएगा, लेकिन वो खर्चे अच्छे होंगे, धार्मिक होंगे, और वो खर्चे जो है वो आपके परिवार में सुख शांति लाएंगे। जैसे कि आपने कोई बहुत बड़ा उद्यापन कराया, व्रत कराया, और आपने जो है वो अपने परिवार के लिए कोई बड़ा अच्छा कार्य किया, जैसे घर बनाया या कोई गाड़ी लाए, तो वो इन्वेस्टमेंट वाले खर्चे होंगे जिसमें आपको लाभ मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद हम बात करते हैं आपके तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि के लिए आठवें घर में गोचर है, जन्म कुंडली का लाभ घर का स्वामी है। आठवें घर में गोचर होने से अशुभता ज़्यादा लाता है, यानी कि देखिए बीमारी तो नहीं देगा, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, बीमारी का डर लगाएगा। साथ में आठवें घर में आने से जो है वो आदमी मरता नहीं है, लेकिन मृत्युतुल्य कष्ट जरूर भोगता है। जैसे सूर्य क्या है, आत्मा का कारक है, डर लगेगा, बहुत ज़्यादा डर लगेगा। हार्ट से संबंधित चिंता होगी कि अब मेरे को हार्ट अटैक तो नहीं आने वाला है, इस तरह, क्योंकि वहाँ पे क्या होगा कि लग्न में केतु और चंद्रमा दोनों आ जाएंगे, यानी कि चंद्रमा तो बदलता रहता है लेकिन केतु जरूर लग्न में रहेगा, तो ये क्या डराता है आदमी को, तो इसलिए सूर्य का यहाँ पे आना आठवें घर में। और फिर ये क्या है कि यहाँ पे अगर हम देखते हैं तो ये आपका बाधकेश बन जाता है, तो बाधकेश का आठवें घर में आना अशुभता दिखाता है, तो यहाँ पे सूर्य अशुभ परिणाम जरूर दे रहा है। लेकिन एक लाभ है कि ससुराल पक्ष से थोड़ा बहुत धन प्राप्ति जरूर हो सकती है, क्योंकि आठ ग्यारह का योग बन रहा है, या कोई इंश्योरेंस से संबंधित लाभ हो सकता है, अचानक कोई लॉटरी या धन प्राप्ति के योग भी बनते हैं यहाँ पे, लेकिन डर बहुत ज़्यादा लगेगा जातक को, हेल्थ में थोड़ी सी तकलीफ के योग बनेंगे। इसके बाद हम बात करते हैं वृश्चिक लगन के जातकों के लिए। देखिए वृश्चिक लगन के जो जातक होंगे उन लोगों के लिए सूर्य का गोचर सप्तम घर में होगा, अब यहाँ पे दसमेश है, तो दसमेश है लेकिन विवाह के लिए अच्छा परिणाम नहीं दे पाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो आपका सूर्य है वो वृषभ राशि में इसका मालिक उच्च का भी है, लेकिन सूर्य जो है वो सप्तम घर के लिए और खास करके बुध वहाँ पे चल रहा है वक्र, तो बुध का यहाँ पे होना दुस्वभावीय राशि का मालिक है और दुस्वभावीय ग्रह है जो यहाँ पे डुअल मैरिज दिखाता है। यहाँ पे शुक्र जो है वो सूर्य जो है वो दसमेश है। दसम भाव क्या करता है कि लाभ प्राप्ति भाव को काटता है। तो इसका मतलब क्या है कि विवाह में अड़चने पैदा करेगा। प्रेम विवाह है उसमें आपको डिले कराएगा कि जैसे कि आप किसी लड़की से प्रेम कर रहे हो तो उसमें क्या होगा कि आपको लगेगा यार वो सामने वाले मान नहीं रहे तो आप वेट करोगे, तो आप वेट करोगे तो उसमें आपको दिक्कत आएगी। तो ये छोटा गोचर है, इसमें डरने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप ये सोच के बैठे हो कि भाई मेरा इस पंद्रह बीस दिनों में शादी करूंगा ही करूंगा या मेरी बात चलाऊंगा, यानी कि अगर आपने सोचा कि भाई इस मई के महीने में या आधा मई आधा जून के महीने में कि मैं हमारे जिससे प्रेम कर रहा हूँ उससे मैं बात चलाऊंगा प्रेम की, तो वो वहाँ पे चलाना संभव नहीं हो पाएगा। चलाएगा तो वो कट जाएगी, क्योंकि उसमें प्राप्ति नहीं है, यानी कि लाभ घर नहीं जुड़ा है। तो इसका मतलब क्या है कि वो असफल कोशिश होगी, इसलिए वो बचने का ले। यहाँ पे व्यापार को लाभ मिलेगा, आपको हर तरह से स्टेटस मिलेगा, व्यापार के लिए अच्छा समय है, आपके काम धंधे के लिए बहुत अच्छा समय रहेगा। तो वृश्चिक राशि वालों के लिए ये लाभ बनता है। अब हम बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। धनु राशि वालों के लिए नौकरी के लिए बहुत अच्छे आयाम खुल जाएंगे। यहाँ पे भाग्य स्थान का मालिक है, घर से बाहर जाके नौकरी मिलने का योग बनता है, सरकारी नौकरी मिलने का योग बनता है, कोई कोर्ट केस मुकदमा है तो उसमें भी जीत दिलाने का योग बनता है, हर तरह से आपको लाभ होने का योग बन रहा है। यहाँ पे मैरिटल लाइफ में जरूर उतार चढ़ाव है, सेकेंड मैरिज फर्स्ट मैरिज को काटने वाला योग बना रहा है। लेकिन फिर भी एक चीज़ जरूर कहूँगा यहाँ पे कि अगर आप अपने वैवाहिक जीवन में असंतुष्ट है और तलाक लेना चाहते हैं तो यहाँ पे ये योग जो है आपको तलाक भी दिला सकता है। ये छोटा सा समय है, इसमें हो पाना मुश्किल होता है, लेकिन अगर आपकी इस तरह की सिचुएशन है कि भाई हो सकता है इस महीने, तो आपको जरूर इसमें अत्यंत लाभ रहेगा, क्योंकि यहाँ पे सूर्य मजबूत हो रहा है। तो इसके लिए आप सूर्य का रत्न भी पहन सकते हो। इंटरव्यू क्लियर कराएगा, स्कॉलरशिप दिलाएगा, आप घर से बाहर जाके कमा सकते हो, घर से बाहर जाके पढ़ाई भी कर सकते हो। तो ये सब इसमें लाभ होता है। अब इसके बाद हम बात करते हैं मकर राशि के जातकों के लिए। देखिए मकर राशि के लिए पंचम घर में आ रहा है, अष्टमेश पंचम घर में आता है। सबसे पहले नौकरी जाने का डर, नौकरी से परेशानी, संतान को हानि, संतान से परेशानी, संतान की शिक्षा अच्छी नहीं होना, संतान भटक जाना, ये सब बीमारियां देगा। शरीर में बीमारी के योग होना, क्योंकि अष्टमेश है और पंचम घर में आया है, शारीरिक रोग, शारीरिक ये आपकी शक्ति का कारक है, तो वहां पे आपका सूर्य आना एक यानी कि आपको कमजोर करेगा। तो एक सबसे महत्वपूर्ण क्या है कि यहाँ पे ध्यान दीजिए कि सूर्य यहाँ पे आया है तो सूर्य के उपाय करें, गेहूं दान करें, सबसे बढ़िया रहेगा। नहीं तो आपको हेल्थ में रिकवरी आएगी। सबसे ज़्यादा नुकसान यहाँ पे होने वाला जो है वो नौकरी में होगा, यानी कि आपकी नौकरी जाने के योग सबसे ज़्यादा बनने के चांस है। प्रेम संबंध फेल हो जाने के भी चांस यहाँ पे बनते हैं। तो ये सावधानी रखिए मकर लगन वाले के लिए, मकर राशि वालों के लिए भी।
अब हम बात करते हैं कुंभ राशि के जातकों के लिए। कुंभ राशि के लिए चतुर्थ घर में सुख स्थान में है, बहुत ही बढ़िया है, सप्तमेश है। तो देखो विवाह में तो योग काट रहा है, लेकिन प्रॉपर्टी के लिए बढ़िया है, आपके प्रमोशन के लिए बढ़िया है, सरकारी संबंधित कामों के लिए बढ़िया है, आपको कोई नया व्यापार डालना है उसके लिए बढ़िया है, आपको गाड़ी लाना है, घर बनाना है, वो सब कामों के लिए बढ़िया है। यानी कि आप घर की नींव रखना चाहते हो, घर का कोई प्लान बना रहे हो, वो सब बढ़िया है, कोई कमी नहीं है। लेकिन वैवाहिक जीवन के लिए अड़चने, यानी कि हम ये कह सकते हैं इस महीने अगर हम विवाह से संबंधित कोई वार्तालाप करने वाले हैं, कोई बात चलाने वाले हैं, हम प्रेम संबंधों में बात चलाने वाले हैं, तो वो फेल होने के योग ज़्यादा से ज़्यादा रहेंगे। तो सावधानी रखिए, इस गोचर को छोड़ के ही आप आगे बढ़े, यानी कि जब जो है वो मिथुन राशि में आ जाएगा तब उसके आगे, क्योंकि मिथुन राशि में आने से पंचमे सप्तमे दोनों जुड़ जाएंगे। तो वेट करिए सूर्य का, ये 16 मई के बाद, सॉरी 15 मई के बाद 16 जुलाई जून को आपका मिथुन राशि में आएगा, तब आप प्रेम संबंधों की बात करेंगे, तब आपको लाभ जरूर होगा कुंभ राशि वाले की जातकों के लिए। इसके बाद हम बात करते हैं मीन राशि के जातकों के लिए। मीन राशि के लिए जो है वो आएगा आपके तीसरे घर में, छोटे भाई बहनों के लिए लाभ, छोटी छोटी यात्राओं के लिए लाभ, क्योंकि वहाँ पे छठे घर का कारक है, नौकरी से बहुत अच्छा लाभ है, नौकरी में ही सबसे ज़्यादा लाभ रहेगा यहाँ पे, और बाकी क्षेत्रों में नहीं रहेगा। हेल्थ से संबंधित छोटी मोटी दिक्कतें जरूर आएगी, फिजूल की मेहनत होगी, लेकिन फिर भी नौकरी काम धंधे में, ट्रेडिंग में, बिचौलिए बनने में, सब में लाभ होगा, दलाली में भी लाभ है। तो इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि सूर्य का गोचर जो है वो हमें खास करके नौकरी से संबंधित क्षेत्रों में बहुत अच्छा लाभ देता है, और सरकार से संबंधित, यहाँ पे सरकार से संबंधित लाभ है। अगर कोई आपका काम अटका हुआ है, कोई पेमेंट अटका हुआ है, तो किसी बिचौलिए के द्वारा आप यहाँ पे भी प्राप्त कर सकते हो अपना कोई भी पैसा। तो मेष राशि से लेकर मीन राशि तक के जो जातक होंगे उन लोगों के लिए इस तरह के परिणाम रहेंगे। तो ये छोटा गोचर है जिसका लाभ जरूर लीजिए। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा जरूर बताएं, अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद दोस्तों।